जफर भाई, ये मैं एनसीपी अजित पवार गुट से तो ये पूछूंगा ही, पर आपसे मैं शुरुआत कर रहा हूं इस सवाल की। भाई नंबर्स हैं तो नंबर्स दिखा क्यों नहीं रहे अजित पवार? आपने ठोक बजाकर नहीं उनको उप मुख्यमंत्री बनाया क्या? पिछली बार भी कह रहे थे नंबर्स हैं, नहीं निकले थे, इस बार नंबर्स देखे नहीं क्या?
कल तो मीटिंग में आपको दिखे नहीं थे, सारे चैनल पे चल रहा था, आपके चैनल पे नहीं चला क्या?
क्या नहीं चला? उनतीस और सोलह का आंकड़ा चला।
उन्होंने कहा भाई कल के मीटिंग बैठक में अजीत पवार जी,
उनतीस नहीं चाहिए, छत्तीस चाहिए, नहीं तो दल बदल कानून लग जाएगा।
अरे कुछ लोग छत्तीस क्या संदीप जी, वो चालीस भी होगा, आराम से देखिए इकतालीस भी होगा, थोड़ा धैर्य रखिए ना, जब ज़रूरत पड़ेगी तो सब कुछ दिखेगा।
हम्म
हकीकत यह है कि देखिए वो एक, एक पुराना हिंदी पुराने हिंदी फिल्म का एक गाना है, मुझे लगता है कि आज Sharad Pawar जी सुन रहे होंगे, क्यों भाई चाचा, हाँ भतीजा, बुरे काम का बुरा नतीजा।
हाँ।
तो चाचा ने बुरा काम किया तो नतीजा उनको मिल ही रहा है।
अच्छा।
अब देखिए बेटी को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने पार्टी को ताक में रख दिया।
अच्छा, भतीजे ने बहुत अच्छा काम किया, सत्तर हजार करोड़ का घोटाला किया, आपने उप मुख्यमंत्री बना दिया।
<laughs> बेटी को आगे बढ़ाने के लिए ता, ता, ताक पे रख दिया उन्होंने।
भतीजे ने बहुत अच्छा काम किया था।
नहीं नहीं, हमने कल जो उन्होंने लबो आप जो उन्होंने स्पीच दी उसका मैं दे रहा हूँ कि आप, उन्होंने कहा भाई, भतीजा ने कहा भाई बुरे काम का आपका बुरा नतीजा आप देख लीजिए, आप अपने पार्टी को खोना चाहते हैं, पार्टी को आगे बढ़ाने के बजाय आप, आप एक परिवार के एक सदस्य को अपनी पुत्री को बनाना चाहते हैं। <laughs> ये देश की जनता, प्रदेश की जनता भी देख रही है कि कैसे किस तरह से उन्होंने आगे बढ़ा के पीछे हाथ खींच लिया।
नहीं, देश की जनता तो ये भी देख रही है, प्रधानमंत्री ने गारंटी दी थी कि घोटालेबाजों को घोटालेबाजों को जेल में डालूंगा।
भाई उन्होंने कहा देखिए दो बहुत बात, दो दो बहुत बहुत दो दो बहुत बड़ी बात कही थी,
हाँ, घोटालेबाजों को जेल में डालूंगा, गारंटी दे रहे थे।
सुनिए, दो बड़ी बात अहम बात है। एक सुनिए ना,
तो यहां पर भ्रष्टाचार का अच्छा नतीजा, आओ भतीजा आओ भतीजा, अब आप ये गाने लगी क्या?
सुनिए ना, सुनिए, मैं तो कह रहा दो, दो सुनिए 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 संदीप जी, आपको तो मैं रॉबिन हुड संदीप जी बोलता हूँ ना, तो सुन लीजिए एक मेरी बात भी कि आज के आज के दिन में सच पूछिए तो Sharad Pawar जी ने अपने ही लोगों के साथ धोखा किया।
हाँ। हम्म।
उन्हें आगे बढ़, उन्हें पूरे तौर से उनको जो है उनको जो है आप आशीर्वाद दिया, लोगों को आगे बढ़ाया और पीछे चुपचाप से हट गए, इसलिए कि उन्हें सुप्रिया सुले जी अकेले चाहते चाहते थे कि वो रहे और उस वर्किंग प्रेसिडेंट से सीधे प्रेसिडेंट बना दिया जाए।
अच्छा, इससे आहत हो गई BJP.
हकीकत तो यह है कि देखिए हम तो ये नहीं कह रहे, हम इससे बात तो नहीं हुई, जैसे नहीं, प्रफुल्ल प्रफुल्ल भाई पटेल और जो अजीत भाई पवार, ये दोनों ने जो कहा वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। दोनों ने कहा कि हम आशीर्वाद के साथ हैं और हम सब एनसीपी पार्टी के साथ जुड़े, एक पार्टी जुड़ी है देश की सेवा करने के लिए, प्रदेश में विकास के साथ जुड़ने के लिए। अब विकास के साथ जुड़ना चाहती है और एक विनाश की राजनीति जो उधर हो रही है, दोनों में फर्क है। तो उसने उन्होंने कहा, उनकी पूरी स्पीच सुनिए कि अगर बिरासी साल में विनाश की राजनीति क्यों करनी है भाई, अगर मैंडेट मिला है देश में मोदी जी को, यहाँ पर प्रदेश में BJP के तो साथ उसके साथ अलायंस करते हैं, एक सौ छह सीटें किसको मिली है?
अच्छा।
किसी और पॉलिटिकल पार्टी को मिली नहीं है। तो इसमें क्या गलत है?
तो विकास की आप राजनीति कर रहे हैं, मतलब भ्रष्टाचार के विकास की राजनीति, ये विकास की राजनीति आपने भाई शब्द इस्तेमाल किया, अजित भाई, एक मिनट सुनिए ना, आप ही ने अभी कहा अजित भाई पवार, प्रफुल्ल भाई पटेल, जिन्हें भ्रष्टाचारी कल तक आप बता रहे थे वो भाई हो गए आपके।
सही है, हकीकत तो है। आप मैंडेट चोरी करना चाहते हैं। नहीं, ये तो आपका आप हाँ। देखिए, नाम का सम्मान से लेना ये तो मेरा धर्म है। किस आपका भी नाम अभी मैंने रॉबिन हुड संदीप जी बोला, आपको उस वक्त तो बुरा नहीं लगा?
हाँ।
अच्छी बात कही ना, कोई गलत बात तो नहीं कहे।
हाँ।
मैं किसी को सम्मान, आप कि, किसी को कोई कन्विक्टेड आदमी है क्या कोई लोग? ना, जैसे आप है वैसे वो है।
हाँ।
कोई भी आदमी आज अगर, नहीं, एक बड़ी बात कह रहा हूँ, सही बात सुनिए मेरी बात, जो आप जो अभी बोलने जा रहा हूँ वह इंपॉर्टेंट है।
हाँ।
अपने पार्टी में हो तो बहुत अच्छा है, वो एकदम सबसे बहुत बहुत ताकतवर लीडर है, प्रदेश का सबसे अच्छा लीडर है, नेशनल सीन में।
आप तो पार्टी में इतने डिफरेंस थे ना ज़फ़र भाई।
और, और, नहीं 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 सुनिए एक मिनट, अरे पूरी बात खत्म हो जा रही थी, फिर आप टीका टिप्पणी कीजिए। मैं कह रहा हूँ कि अपनी पार्टी में है तो उसमें सब अच्छाई दिखती है, लेकिन अगर दूसरी पार्टी में चला जाए तो खराबी दिखती है।
हम्म।
तो मैं कह रहा तो पहले अपनी पार्टी से निकाल देते तो हम मान लेते भाई किसी पार्टी से निकाले हुए को हम नहीं लेंगे, लेकिन पार्टी में आप
चलिए ये तो हो गया, मेरा मूल सवाल कहीं दब गया। जफर भाई, जफर भाई, संख्या है तो संख्या दिखाई क्यों नहीं जा रही?
हाँ यार सवाल कीजिए, सवाल कीजिए।
मतलब ठोक बजाकर नहीं लेकर आए इस बार भी?
अरे संख्या बोल तो रहे।
हाँ
अच्छा सुनिए ना, मैं दूसरे, मैं तो कह रहा हूँ कि आपको यशवंतराव चौहान जो ऑडिटोरियम में आपको दिख रहे थे कुछ क्या, जरा बताइए, दिख रहे थे तो उसका फोटो दिखाइए।
नहीं, आंकड़े कोई दे नहीं रहा है, तो मंत्रालयों का बंटवारा भी कर देते, मंत्रालयों का बंटवारा भी हो जाए।
कैसी बातें कर रहे हैं? अरे भाई संख्या दो ही, आंकड़े आपको दे तो रहा हूं अभी आपको। नहीं, अभी अभी देखिए उस गुट की जो प्रवक्ता हैं, अजित पवार जी के पार्टी के गुट की जो प्रवक्ता है वो बोलेंगे अभी, लेकिन मैं आपको फिर भी कह रहा हूँ इकतालीस सौ सीट वैसी है उनके पास एमएलए, और थोड़ी बढ़ते जाएंगे, उसमें क्या है
अच्छा, और मंत्रालयों का बंटवारा कब हो जाएगा?
भाई, कोई चिंता की बात नहीं है, उनका उनको कोई चिंता नहीं।
वो आप मतलब योग्यता पर इतना विश्वास रखते, 106 विधायक वाली पार्टी के 10 मंत्री, 40 विधायक वाली पार्टी के भी 10 मंत्री, और जिसका आंकड़ा ही नहीं पता उसके 9 मंत्री।
ये तो ये आप
ये अपने लोगों के साथ थोड़ी सी ज्यादा सख्ती तो नहीं कर रहे आप?
देखिए, आंकड़ा तो बताया,
ज़्यादा क्वालिफाइड इस तरफ़ है।
देखिए नहीं, मैं इसको दूसरे तरफ से कहता हूँ, आपको सिर्फ लगता है कि राजनीति में सिर्फ पद अगर मिल गया तो ही आप सक्सेसफुल हैं, ऐसा नहीं है संदीप जी। भारतीय जनता पार्टी इस बात में बहुत स्ट्रांगली बिलीव करती है कि एक तो मान मर्यादा आपको पंद्रह परसेंट ही तो बन सकते हैं, उससे ज़्यादा तो बन नहीं सकते हैं जितने इलेक्टेड मेंबर्स हैं, जो कैपेसिटी जो है उसकी लेजिस्लेटिव असेंबली की उससे ज़्यादा तो बन नहीं सकते। दूसरी चीज़, क्या आप त्याग तो देंगे ना, प्रदेश का विकास हो रहा, त्याग क्यों नहीं देंगे भाई? पार्टी के लोग हैं, पार्टी तो चाहती है कि हम आगे।
चलिए, विकास के लिए ये आपने त्याग किया है। अब।